नमस्ते, मैं राहुल, आपका होस्ट, स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में SAIEN EDUCATION मेजरलेस लर्निंग। आज फिर से मैं आप सबके लिए एक सर्टिफिकेशन लेके आया हूँ जिसके अंदर AICTE involve. AICTE का फुल फॉर्म होता है All India Council Technical Education. ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो यूजीसी के साथ कंबाइंड होकर काम करती है। अगर आपको let's an example, अगर आपको इंजीनियरिंग कॉलेज खोलना है तो आपको AICTE की अप्रूवल लेनी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको फार्मेसी कॉलेज खोलना है तो आपको पीसीआई का अप्रूवल लेना ज़रूरी है। अगर आपको लॉ कॉलेज खोलना है तो उस तरीके से बार काउंसिल का आपको रिक्वायरमेंट होना चाहिए। तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, लेकिन गवर्नमेंट बॉडी है जो अप्रूवल देता है कॉलेज को कि उनके नॉर्म्स के हिसाब से काम किया जाए। ठीक है, तो AICTE ने अपने प्लेटफॉर्म के इसमें जहां पे कोविड नाइन्टीन सिचुएशन चल रहा है उसके अंदर उन्होंने कुछ 49 free courses लाए हुए हैं। Yes guys, you are right, 49 free courses लाए हुए हैं, जिसके अंदर हम लोग एक के अंदर एक के बाद एक देखेंगे किस तरीके से उसका कैटेगरीज डिवाइड किया गया है।
ओके, सबसे पहले आप गूगल क्रोम पे जाइए। गूगल क्रोम पे जाके यहाँ पे टाइप कीजिए AICTE free courses को टाइप करते ही क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक कॉलम आएगा, इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके अंदर फर्स्ट लिंक को क्लिक करते ही आपको एक अलग इंटरफेस पे लेके जाएगा, जिसके अंदर सीधा सीधा वो All India Council for Technical Education के वेबसाइट पे लेके जा रहा है। उसके अंदर एक नोट लिखा हुआ है जिसके अंदर बोला गया है free of cost those who register before thirty first May twenty twenty for your learning. लेकिन ये ऐसा कुछ नहीं है, प्लीज़ इसको इग्नोर कर दीजिए। इसके अंदर आप देख सकते हैं बहुत सारे free courses के ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे E L I S free courses, ठीक है। इसको कितने सारे कैटेगरीज में डिवाइड किया है, जैसे e learning, information technology, mechanical engineering, C A D, miscellaneous, robotics, health care and management. ऐसे बहुत सारे कैटेगरीज में डिवाइड करके बताया गया है। जैसे आप ELearning में देखेंगे तो ELearning में बहुत सारे आपको इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ मिल जाएंगे, जिसके बहुत सारे कोर्सेज़ यहाँ पे दिखाए गए हैं। अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको करीबन करीबन 10 कोर्सेज मिल जाएंगे इसके रिलेटेड। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, जैसे मैं आपको बता रहा था, game development using P Y game, ठीक है, ये कोई सॉफ्टवेयर होगा जैसे गेम डेवलपमेंट। अगर आप gaming के फील्ड से रिलेट करते हैं तो gaming के लिए भी आप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे छोटे-छोटे कोर्सेज मिल जाएंगे जिसके अंदर आप आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल किसी बच्चों को robotics में इंटरेस्ट है, अभी जैसे देखा जाए तो आगे का जो फ्यूचर है वो रोबोट्स में ही आगे जाने जाने वाला है, ठीक है। तो उसके हिसाब से जो robotics करके यहाँ पे एक छोटा सा कैरिकुलम दिया हुआ है, तो robotics के भी इसमें भी आप रजिस्टर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लर्न python in hindi, तो बहुत python हिंदी में भी लर्न कर सकते हैं।
जैसे Information Technology हो गया, Information Technology में python फॉर मशीन लर्निंग हो गया, क्लाउड फाउंडेशन हो गया, neural networks and deep learning हो गया, how to ace coding interviews, mastering big data analytics, ये सब के बारे में मैं पिछली, पिछले वीडियो में मैंने सारा इसके अंदर डिटेल्स डाला था किस तरीके से सैलरी पैकेज आपका बनता है। ठीक है, आप अपने खुद के एरिया ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से आप आगे बढ़ सकते हैं। इसके अंदर AICTE ने बहुत सारे कंपनीज़ के साथ कोलैबोरेट किया है और बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं वो लोग। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल एक और चीज़ है यहाँ पे artificial intelligence and machine learning internship, यहाँ पे Internship भी प्रोवाइड हो रही है गाइस। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए कि अगर आप Internship भी देख रहे हैं तो आपको AICTE के WEBSITE पे Internship की अपॉर्चुनिटी भी मिल जाएगी। Mechanical Engineering के स्ट्रीम से बिलोंग करता है तो उसके लिए भी यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज डिज़ाइन किए गए हैं, जैसे fundamentals of hybrid electric vehicle, electric vehicle, yes electric vehicle एक बहुत अच्छा स्कोप है, बहुत ही अच्छा आगे आने वाले जनरेशन में हम इलेक्ट्रिक व्हीकल पे ही ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, जो हमारे पॉल्यूशन को भी काफ़ी हद तक कम करेगा और प्लस साथ ही साथ हमारे इंडिया के जीडीपी को बढ़ाने के लिए मदद करेगा, क्योंकि अगर हम पेट्रोल ही ज़्यादा इंपोर्ट नहीं करेंगे बाहर के देशों से तो ऑफकोर्स हमारा इंडिया का जो ट्रेड डेफिसिट है वो कम नहीं होगा। हम देखते हैं Management के रिलेटेड कोर्सेज। Management के रिलेटेड जैसे introduction to digital marketing, again digital marketing के ऊपर पहले मैंने वीडियो डाला हुआ है, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिर business finance foundation, marketing foundation, Excel for beginners, financial risk analytics, oh financial risk analytics भी है इसके अंदर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट प्ले करता है। अगर कोई बच्चे ने ट्वेल्थ Commerce से कंप्लीट किया है तो फाइनेंशियल रिस्क एनालिटिक्स के ऊपर बहुत सारी करियर अपॉर्चुनिटीज़ होती है। फाइनेंशियल Risk Management के ऊपर बैचलर्स डिग्री भी होती है, मास्टर्स डिग्री भी होती है, जिसकी सैलरी और ये सारी फैक्ट्स एंड फिगर्स हम लोग आने वाले अभी अपने वीडियो में देखेंगे। अभी चलिए मैं किसी एक कोर्स में आपको एनरोल करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप एनरोलमेंट कर सकते हैं। जैसे कोई भी यहाँ पे ले लेते हैं, जैसे मैं आपको एक फाइनेंशियल रिस्क एनालिटिक्स के बारे में जो फोकस किया था उस बारे में बताता हूँ। जैसे आप यहाँ पे लर्न नाउ पे क्लिक कीजिए, लर्न नाउ पे क्लिक करते ही आपको एक अलग इंटरफेस लेके जाएगा, जिसके अंदर फाइनेंशियल रिस्क एनालिटिक्स के ऊपर डिस्क्रिप्शन दिया है कि ये कंपनी जो प्रोवाइड कर रही है ये कोर्स, उसके बारे में छोटा सा डिस्क्रिप्शन दिया है। फाइनेंशियल रिस्क एनालिटिक्स होता क्या है इसके बारे में ज़रा जानकारी दी गई है। फिर learn for free during Covid shutdown, इस पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपको ये अलग इंटरफेस पे लेके जाएगा, जो ग्रेट लर्निंग का प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर लेके जा रहा है। उसके अंदर क्लियरली लिख के दिखा रहा है marketing and finance, financial risk analytics beginner level है, ठीक है, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। 1.5 आवर्स का वीडियो कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है। एक क्विज आपको कंप्लीट करना पड़ेगा तब जाके आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अब इसका सर्टिफिकेट मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके का आपको सर्टिफिकेट मिलेगा आफ्टर कंप्लीशन।
ठीक है, यहाँ पे पूरा कोर्स के डिटेल दिए गए हैं कि आपको कोर्स के डिटेल में क्या-क्या चीज़ें सिखाई जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे एनरोल फॉर now पे क्लिक करते ही आपको एक अलग इंटरफेस पे लेके जाएगा, जिसको साइन अप विद गूगल या तो फिर आप अपना Email ID यहाँ पर डाल के साइन अप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप साइन अप करके आगे बढ़ सकते हैं। तो ये सारी ऐसी प्रोसीजर है, बाकी आप जितने भी कोर्सेज देखेंगे उसके हिसाब से। ठीक है, तो guys I hope for the best कि आप इसमें से किसी ना तो किसी में एनरोल करेंगे। Best of luck.
जैसे कि हर वीडियो के एंड में हम फैक्ट्स एंड फिगर्स के बारे में बात करते हैं, तो चलिए जानते हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स किस तरीके से इसमें बताया गया है।
Risk management का बैचलर डिग्री भी होता है, मास्टर्स डिग्री भी होता है, ये मैंने आपको अभी वीडियो में बता दिया था। अभी हम देखते हैं कि इसके करियर ऑप्शंस क्या-क्या होते हैं। जैसे अगर आप, अ, Risk Management कंप्लीट करते हैं तो Risk Management कंप्लीट होने के बाद आपको इसमें करियर ऑप्शन कैसे मिलता है, सच एज क्लेम एडजस्टमेंट और एग्जामिनर, बाद में insurance manager, insurance agent, underwriter, personal financial adviser and risk manager. इस तरीके का आपका प्रोफाइल होता है। और इसके अंदर जैसे हम हमेशा बात करते हैं आपका जॉब, आपका जॉब पेरोल किस तरीके से होता है। Risk manager salaries in India यहाँ पे लिख के आ रहा है one thousand two forty two K per year. इसका मतलब होता है twelve lakh forty two thousand per year, per annum की आपकी सैलरी होती है। इतना ज़्यादा सैलरी होता है आपका, ठीक है। और इसी तरीके से मैं आपको एक और ग्राफ दिखाता हूँ जिसके अंदर दिखा रहा है कि इस तरीके से आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से आपकी सैलरी बढ़ रही है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके एक्सपीरियंस, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप फ्रेशर हैं तो फ्रेशर के हिसाब से यहाँ पे सैलरी दिखाई जा रही है seven lakh seventy five thousand rupees. फिर आगे बढ़ बढ़ के किस तरीके से जाते जा रहा है और लास्ट में आके जब आपका दस से लेके उन्नीस साल का एक्सपीरियंस हो जाता है तो इसमें लिखाई दिखाई दिखाया जा रहा है कि आपकी सैलरी बढ़ के हो जाती है ट्वेंटी लाख रुपीज़। ठीक है, तो मुझे नहीं लगता किसी भी फ्रेश ग्रेजुएट्स जो भी, अ, पास आउट होके निकल रहे हैं सेवन लाख रुपीज़ उनके लिए कम सैलरी पैकेज होगी। अगर सेवन लैक्स को अगर हम डिवाइड बाय ट्वेल्व भी करते हैं तो करीबन करीबन पचपन हज़ार रुपये के, पचपन से लेके साठ हज़ार के बीच में आपकी सैलरी पैकेज बन जाती है। उसी तरीके से अगर मैं gaming की बात करूँ तो gaming के अंदर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आप देख सकते हैं, जैसे game designer, software developer, computer programmer, animation and other artist, audio engineers, writers. इस तरीके से बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है अगर आप gaming इंडस्ट्री से बिलोंग करना चाहते हैं तो। इसी साथ साथ अगर gaming के बारे में एवरेज सैलरी देखा जाए तो एवरेज सैलरी इन इंडिया बोला जा रहा है five lakh one thousand and six six sixty nine, मतलब करीबन आप five lakh rupees per annum पकड़ के चलिए। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, इस ये मैंने एक ब्लॉग से निकाला हुआ है और वो ब्लॉग का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। ठीक है, इसी तरीके से उन्होंने ये भी बताया है कि किस तरीके से पे स्ट्रक्चर इनका बढ़ते जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई फ्रेशर है तो फ्रेशर को जॉब सैलरी यहाँ पे मिल रही है अप्रॉक्सीमेटली फोर लाख रुपीस जो फ्रेशर है। फ्रेशर के बाद जब जैसे जैसे उसके पास एक्सपीरियंस बढ़ते जाता है वो करीबन करीबन नाइन लाख रुपीस तक यहाँ पे बढ़ते जा रहा है।
होप सो आपको सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स पता चल गया होगा, आपको ये भी समझ गया होगा कि क्यों मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए खास करके वही वीडियोस लाता हूँ जो मार्केट में ट्रेंड करता है और जो इंडस्ट्रियल स्टैंडर्ड के हिसाब से बिलोंग करता है। ठीक है, I hope आप इसी तरीके से बने रहेंगे और Sunday के टाइम आप प्लीज़ जुड़िए मेरे साथ again Q and A session में। आप सबका प्यार ही है जो मुझे इतने सारे क्वेश्चंस के साथ फ्लड किया है आप लोगों ने, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Please like, share and subscribe and press the bell icon. And जय हिंद, जय भारत, स्टे सेफ।